रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध को दो महीने से ज्यादा का समय गुजर चुका है। अभी तक रूस को वो सफलता हाथ नहीं लगी है जिसकी उम्मीद राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने लगा रखी थी। लेकिन अब खबर यह है कि इस भीषण युद्ध के बीच कुछ समय के लिए रूस के राष्ट्रपति किसी और को भी बनाया जा सकता है। लेकिन ऐसा क्यों है, ये समझ लीजिए। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय मीडिया के मुताबिक व्लादिमीर पुतिन को अपने कैंसर का इलाज करवाना है। जल्द ही उनकी कोई सर्जरी होने वाली है। ऐसे में उस ऑपरेशन के दौरान रूस की जिम्मेदारी सुरक्षा परिषद के सचिव निकोलाई पेत्रुशेव को दी जा सकती है। अभी तक इसको लेकर कोई औपचारिक ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन विदेशी मीडिया लगातार इस बात की पुष्टि कर रहा है। जानकारी के लिए बता दें कि पिछले कई दिनों से व्लादिमीर पुतिन की सेहत को लेकर सवाल उठ रहे थे। इसकी शुरुआत पिछले महीने तब हो गई थी जब पुतिन की रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु के साथ एक बैठक जारी थी। उस बैठक के दौरान एक वक्त ऐसा आया था जब पुतिन ने अचानक से डेस्क को पकड़ लिया था। उसके बाद से ही पुतिन की सेहत को लेकर तमाम तरह की अटकलें लगाई जा रही थी। बाद में उनकी कई ऐसी तस्वीरें भी सामने आई जहां वो काफी बीमार नजर आए। अब उन अटकलों के बीच कहा जा रहा है कि कुछ समय के लिए व्लादिमीर पुतिन की जगह सुरक्षा परिषद के सचिव निकोलाई पैट्रुशेव को रूस का राष्ट्रपति बनाया जा सकता है। ये वही शख्स है जिन पर पुतिन सबसे ज्यादा भरोसा करते हैं। दावा तो यह भी किया गया है कि पुतिन द्वारा पहले से ही ऐसे संकेत निकोलाई पैट्रुशेव को दे दिए गए हैं। बताया गया था कि अगर पुतिन की सेहत ज्यादा खराब होती है तो देश की बागडोर निकोलाई पैट्रुशेव के हाथ में चली जाएगी। निकोलाई पैट्रुशेव को लेकर कहा जा रहा था कि वो भी अपने विचारों को लेकर काफी सख्त रहते हैं। कई मामलों में वो पुतिन से भी दो कदम आगे चल सकते हैं। ऐसे में उनके आने के बाद रूस की परेशानी कम होने के बजाय और ज्यादा बढ़ सकती है। टेलीग्राम चैनल के मालिक जिन्होंने पुतिन की सेहत को लेकर खुलासा किया है, वहीं निकोलाई पैट्रुशेव की कार्यशैली पर गंभीर सवाल भी खड़े किए हैं। लेकिन इस सब के बीच रिपोर्ट में इस बात पर भी जोर दिया गया है कि व्लादिमीर पुतिन लंबे समय तक के लिए सत्ता से दूर नहीं रहने वाले हैं। वो सिर्फ दो से तीन दिनों के लिए राष्ट्रपति कुर्सी निकोलाई पैट्रुशेव को सौंप सकते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.